दोस्तो ये content जो आप सभी लोगों को अभी screen के ओपर दिख रहा है अगर मैं आप सभी लोगों को ये बोलू कि इन content को लिखने के लिए साथ के साथ इसके अंदर थोड़ी बहुत correction करके दुबारा लिखने के लिए अगर आप सभी लोगों को earning मिले तो कैसा रहेगा दोस्तो आज मैं आप सभी लोगों को ऐसी शांदार website लेकियागा हूँ एक नहीं ऐसी तीन website के बारे में बताने वाला हूँ जिन website के बारे में आज तक आप सभी लोगों को कुछ भी नहीं पता होगा दोस्तो यहाँ पे आप सभी लोगों को बहुत easy सा काम है बहुत simple काम है यहाँ सेक्षन के अधर अपना पेटियम नंबर डाल देना है क्योंकि टॉप 50 यूजर्स को जो है पेटियम कैश के लिए गिवे है तो आप प्लीज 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 वीडियो देखते के साथ साथ कमेंट कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक नहीं करा है ना मेरे भाई क्योंकि आज की जो वीडियो होने वाली है इतनी जबरदस्त होने वाली है इतनी फैंटास्टिक होने वाली है जिन वेबसाइट के बारे में आप सभी लोगों को पता ही नहीं होगा दोस्तों सबसे पहले मैं cover करूँगा bbc.com आप इन सभी वेबसाइट के लिए आप या तो note बना लीजिए या तो अभी screenshot ले लीजिए अपने mobile phone में क्योंकि जो मैं एक एक step by step आप सभी लोगों को चीजे समझाने वाला हो ना मुझे लगता है कि जहां तक काफी सारी चीजे आपकी रुकना जाए इसलिए अभी आप इस चीज का screenshot ले लो पहली website BBC उसकी बाद जो दूसरी गूगल नियूस ठीक है अब स्टार्ट करते हैं जो हमारी typing की website दोस्तों इस website का ना में constant content अब constant content की बात करो तो इसकी rating भी लगबग लगगा 4 की rating है और एक बहुत अच्छी खासी earning आप यहां से generate कर सकते हो दोस्तों यहां पर यह जो company है LinkedIn, Uber, QEC, Best by बड़ी बड़ी companies के सा अब काम करती है अभी बात करेंगे कि यहां पर आपको typing करके earning कैसे मिलेगी दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है 1000 word का जो है एक page type करना है एक news type करना है और उसको type करने के बदले आप सभी लोगों को earning मिलेगी कि लगबग 500 रुपी पर आर्टिकल आप सभी लोगों को दे दोस्तों आप जब second website की बात करेंगे इस website का नाव है UX Booth अब यहां पर पहले सभी website को आपको मुखडा मुखडा बता देता हूं और उसके बाद मैं आपको briefly बताऊंगा कि कितना payout मिलेगा कितनी currency में कैसे मिलेगा कैसे टाइप करना है all procedure retention लेने की कोई बात नहीं है दू जैसे कि मैंने आप सभी लोगों को बताया कि आप word के उपर सबसे पहले एक news टाइप कर लो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं news आप सभी लोगों को देखने को मिल गई है अब बात आती है यह news मैंने प्रॉपरली तो नहीं अपने इसाब से लिखी है लेकिन मैं इसके क्या करना है किसी भी news के उपर है क्लिक कर लेना है यहां पर आपको दिग गया हाई स्टीट फैशन गेट इंटीडेक्स विच ऑंस ब्रैंड्स इंक्लूडिंग जारा तो यह जारा ब्रैंड्स के उपर कुछ एक नया सा वह जो आया हुआ हुआ है कुछ निउस है तो आपक जारा का है थोड़ा से इसको हम बढ़ा कर लेंगे जो चीज में सिखा रहा हुआ दोस्तों इस चीज को सीखना बहुत जादा जरूरी है वरना बाग में बड़ी दिक्कत होगी यहां पर सबसे पहले हम इसके जो टाइटल को है वो थोड़ा सा चेंज कर देंगे जैसे हाई इसका प्रणाउंशेशन आप सभी दोगों को चेक करना पड़ेगा जो प्रणाउंशेशन आप गुगल के उपर असानी से चेक कर सकते है यह सारी चीज़ आप देख लोगे और आपको जो है बीच बीच के अंदर जैसे कि यहाप फिफ्टीन येर कर देना है जैसे यहाप एक सेक्स कर देता हूं कि यहाप फिफ्टीन येर से वो डाल देना आप यहाप 37 नंबर में लिखना नुमेरिकल फॉर्म में लिख देना इस टाइप करके आपको पूरा कंटेंट जैज करना है अब क्या करना है यह बात धान से सुन लेना वरना आपके आर्टिकल्स अप्र पर वर्ड का और आपको मिनीमबम जो सेंड से आपर देखने को मिलेंगे हो 1.75 सेंड तो पर अने मला वर्ड के आपको देखने को मिलेगी लेकिन अम बात करूँका कि यहांपर बात कि यहांपर आपके एक हजार लोगों को दिखाया जाएगा मैं आपको सब पहले बता सी में convert करूं तो लगवग 7749 मालब around around 500 रुपए आपको एक article तो मिलेगा अगर उसके उपर 1000 व्यूज आ जाते हैं तो यह चीज़ आप सभी लोग अराम से समझना है अब बात आती है कि सरम इसके इंदर registration क्या से करें तो registration करने के लिए यहां पर आपको एक option दिख रहोगा free author registration के इसके उपर क्लिक कर ले रहा है अब आएगा a client to order content and author to earn money writing content यहां पर आपको sign me as an author के उपर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहां पर अपना profession लिख लेना है आपको पता कहा ID password login विकरा select करना है और उसके बाद इसको I agree के उपर click करने के बाद यहां sign up कर देना है अब दोस्तों same as it is आपको second website के अंदर आए कि जिसका नाम है constant content अब जो text broker की website है उसका review इतना अच्छा खासा नहीं है market के अंदर मैं बगर बात करू constant content की तो इसका review जो है market वे एक बहतर review देखने को मिलेगा यहां पर आप सभी लोगों को क्या करना है यहां पर sign up वाले section के उपर click करना है sign up as writer के उपर click कर लेना है and writer के उपर click करने के बाद आपके सामने तीन लंबे चौड़े से form दिख जाएंगे आपको इसको properly एक एक चीज़ समिट कर लेनी है दोस्तों कि आपको बाद में problem ना है बिल्कुल भी यह सारी चीज़े select करने के बाद आपका third option आता है UX booth अब यह UX booth की जो website is save authorities इसके अंदर भी वही काम होने वाल है basically जो काम आप यहांवे text broker और constant content में किया है वही काम आपको UX booth में भी कर लेना है यहांपे आपको क्या करना है right for us के उपर click करने के बाद यहांपे आपका name आपका email address यहांपे आपको सारी date डालने के बाद submit कर देना है अब मैं जो चीज कहने वाला हूँ इस चीज को समझना और सुनना बहुत जादर जरूरी है जितने लोगों ने भी अभी तक वीडियो को skip कर दिया ना मेरे भाई अब कुछ भी नहीं समझा आने वाला मैं पहले बता दू और जो लोग अभी तक टिक गए वीडियो के उपर अब आपको आने वाला है यहां से एक मज़ा अब मज़ा क्या आने वाला है वो मेरी बात ध्यान से जुलो तो यहां पे आप सभी लोगों को क्या करना है जो content आप यहां पे बनाओगे जो मैंने word पे आपको बताया होनी ही होनी है अब यह तो समझ आ गए आपको कि bcc.com के उपर आप सभी लोगों को news देखने को मिलेगा बात आ जाती है Google News अब Google News क्या करते है और news पूरे Google के उपर क्या trending चल रहा है यह सारी चीज़े निकालती है तो यहां पे आप सभी लोगों को वही चीज़े करनी है उन चीज़ों को select कर लेना है add copy paste तो पूरा नहीं करना है मैं पहले बता दू थोड़ा सा changes कर सकते है जादा changes भी करोगे और इसमें क्या होता है आजकर paid for article जैसी website आ रही है अब वो paid for article जैसी website क्या करती है उनका काम क के उपर आप training ले सकते हो कि free में आप article लिख सकते हो अभी मैं आपको एक website के बारे में और बताऊँगा खेर इसके बारे में तो आप सभी लोगों को पता ही होगा ठीक है Fiverr के उपर भी आजा ना Fiverr अब जब इतने articles जब यहां ही पर लिख देखो article खराब नहीं जाना च सकते हो बहुत सारी विबसाइट है Fiverr है Freelancer है Upwork है Guru है सारी विबसाइट पे छापा मार दो एक एक सबी के application आ रहे है प्ले स्टोर से डाउनोड कर सकते हो mobile users यार क्यों बैठे हो मेरे तो यह बात नहीं समझाती है आप आराम से प्ले स्टोर के पर आप डाउनोड कर सकते ह जो एक ही script लिखना 10 जगा पर डाल दो कोई फरक नहीं पड़ता है एक जगा से आप पर हुआ आर्निंग आएगी मिरे बाई एक चीज मुझे बताना अगर आप 10 वेबसाइट के पर डाल दो एक वेबसाइट से आपके पूरे महिने में 10 डॉलर की अर्निंग नहीं होगी क् आप समझ सकते हूं मैं USD to INR आप सभी लोगों को एक बर दिखा देता हूं USD to INR ठीक है एक बर मैं इसको दिखा देता हूं USD to INR today अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि अगर 10 डॉलर आपको मैं यह मान के चलोगी 7500 रुपय आपकी एक वेबसाइट तो दे जाएगी अगर मान करते हैं आप सभी लोगों को काम करने के एक नोट्बूक उठाने के एक पैन उठाने के बहुत ज़्यादा बड़ी बात निया बहुत छोटी बात है अराम से अर्निंग जैनरेट कर सकते हैं कोई भी प्र Gibran चानल है आपके बाई के घान पे आ पूच सकते हो नीचे कमेंट पूरा खाली पड़ा है यार कमेंट कर दो अभी तक लाइक नहीं करा है वीडियो को लाइक कर दो और दोस्तों लाता रोगा आप सभी लोगों के लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो जब तक के लिए जैहन वन दे मातरम